जैसा कि आपको पता है कि हम चैप्टर सेकंड स्टार्ट कर चुके हैं क्लास इलेवेंथ की। बायोलॉजिकल Classification बायोलॉजिकल Classification में हम डिफरेंट डिफरेंट किंगडम्स पढ़े अलग अलग बायोलॉजिस्ट के द्वारा दिया गया। बट आर एच विटेकर ने जो फाइव किंगडम सिस्टम दी, जिसको रिसेंट में यूज़ किया जाता है uh, उस किंगडम सिस्टम में हमने मोनेरा के कैरेक्टर पढ़े। मोनेरा जिसमें सिंगल सेल प्रोकैरियोटिक्स आते हैं और मोस्टली बैक्टीरिया ग्रुप इसमें आता है। और this group is divide into two part archaebacteria and eubacteria. Archaebacteria हमने मैं एग्जांपल किया था मेथेनोजन बैक्टीरिया जो बायोगैस प्रोड्यूस करता है और you bacteria हमने ऑटोट्रॉपिक और हेट्रोट्रॉपिक दो प्रकार के पढ़े थे। ऑटोट्रॉपिक में भी हमने पढ़ा था कि कुछ ऐसे होते हैं बैक्टीरिया जो फोटोसिंथेसिस करते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी, साइनोबैक्टीरिया जिसको कहते हैं, और chemosynthetic autotrophic eubacteria. Synthetic जिसका एग्जाम्पल है नॉस्टॉक एंड एनावेना। You bacteria में हमने पढ़ा था हेट्रोट्रॉपिक जिसमें यूज़फुल भी हैं कुछ और हार्मफुल भी है। यूज़फुल के अंदर आपको पता है वैसे बैक्टीरिया भी पाए जाते हैं जो कर्ड मेकिंग में हेल्पफुल होते हैं और कई बीमारी फैलाते हैं जो कि नुकसानदायक है। सेकेंड किंगडम हमने लिया था प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा किंगडम के अंदर सिंगल सेल बट यूकैरियोटिक आते हैं। ओके, यूकैरियोटिक जिसका वेल डेवलप सेल होता है, structure well develop cell organelles पाए जाते हैं, सेल ऑर्गेनल्स पे मेम्ब्रेन पाए जाते हैं, सिंगल और डबल मेम्ब्रेन में भी। प्रोटिस्टा ग्रुप के अंदर फ्लैजिला और सीलिया भी प्रेजेंट होते हैं कुछ प्रोटिस्टा किंगडम के ऑर्गेनिज्म में। ये रिप्रोडक्शन के बेस पे ये असेक्सुअल एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दोनों तरीके का रिप्रोडक्शन करता है। इसको फाइव ग्रुप्स में बांटा गया है, chrysophyte, euglenoid, dinoflagellated, slimy mould and protozoa. Chrysophyte, dinoflagellated, euglenoid और स्लिमी माउल्ड के कैरेक्टर के बारे में हम जान चुके हैं। हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, क्राइसोफाइट के बारे में पढ़ा था। इससे डायटेमियस सॉइल बनता है क्योंकि इनके सेल वॉल के ऊपर बहुत ज़्यादा मात्रा में सिलिका प्रेजेंट होती है और जैसे ही ये डेड होते हैं, जिस जगह पे होते हैं वहाँ पर अपने रिमेन्स छोड़ जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ डायटमिस सॉइल बन जाता है और जिसका यूज़ हम पॉलिश और तेल वगैरह सिरप बनाने में करते हैं क्योंकि इनकी बॉडी में सिलिका बहुत ज़्यादा होती है इनके सेल वॉल में। और इनकी जो बॉडी होती है वो साबुनदानी की तरह कह सकते हैं, सोप स्ट्रक्चर की तरह एक के ऊपर दूसरे में फिट होने की तरीके का होता है। दूसरा था डायनोफ्लैजिलेटेड। डायनोफ्लैजिलेटेड नाम से ही पता चल रहा है डाई, डाई मतलब दो, ओके।
ये on the base of presence of pigment red yellow brown पाया जाता है और रेड सी के नाम से भी एक जगह को कई जगह को जाना जाता है क्योंकि इनकी जो ग्रोथ होती है वो ग्रोथ बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाती है तो पूरा का पूरा जो पानी होता है वो रेड कलर का अपीयर होता है, रेड टाइड जिसे कहते हैं, और उसकी टॉक्सिक इफेक्ट की वजह से मराइनर एनिमल की डेथ भी हो जाती है। उसके बाद था यूग्लोनाइट। यूग्लोनाइट ये फ्रेश वाटर में रहते हैं, इनमें सेल वॉल एब्सेंट रहती है और प्रोटीन की सेल वॉल की जगह पे प्रोटीन की एक पतली स्ट्रक्चर पाई जाती है, that is known as pellicle. Okay, और नेक्स्ट है स्लिमी माउल्ड। स्लिमी माउल्ड आपको मैंने बताया था डेड एंड डिके ट्विंग्स पे प्रेजेंट होते हैं, डेड एंड डिके सड़े गले चीज़ों के ऊपर उगते हैं। ये सैप्रोफाइट होते हैं और एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हैं ये सही कंडीशन में, फेवरेबल कंडीशन में ग्रो होकर के एक स्ट्रक्चर बनाते हैं प्लाज्मोडियम, और जब इनका फेवरेबल कंडीशन नहीं होता तो ये ब्रास्ट होके स्कैटर्ड हो जाते हैं इनके स्पोर और फिर ग्रो करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है प्रोटोजोआ। ये तो जो टॉपिक था वो हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। आज हम जो ले रहे हैं इसको जो फाइव ग्रुप में बांटा गया है, chrysophyte, dinoflagellated, euglenoid, slimy mould and protozoan. आज हम इसकी फिफ्थ जो ग्रुप है उसके बारे में पढ़ रहे हैं, प्रोटोजोअन। ओके, तो प्रोटोजोअन में प्रोटोजोअन के भी चार मेजर ग्रुप में रखा गया है। अमीबॉइड मैंने बताया था, amoeboid protozoan, flagellated protozoan, ciliated protozoan and sporozoans. Amoeboid में क्या होता है, ये organism fresh water, sea water और मॉइस्ट वाटर दोनों में रहते हैं। ये अपना फूड, इसको फाइव पार्ट्स में पहले बता दूं, अमीबॉइड का, प्रोटोजोअन का जो अमीबॉइड होता है, ये अपना फूड फॉल्स फिट बना के लेते हैं। False feet is known as pseudopodia. Pseudopodia से अपना फूड कैप्चर करते हैं, अपने प्रे को कैप्चर करते हैं और उनको न्यूट्रिशन के तौर पे यूज़ करते हैं। ओके, इसमें एग्जाम्पल अमीबा आ जाएगा। आ, अगर ये खारे पानी में रहते हैं तो इनकी सेल के ऊपर, इनकी सरफेस के ऊपर सिलिका की मात्रा पाई जाती है। ओके, आ, कुछ एग्जाम्पल इसमें एंटामेबा हिस्टोलिका जो पैरासाइट के तौर पे अवेलेबल होता है और पैरासाइट होता है, अपना न्यूट्रिशन किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर रह के लेता है। सेकंड है फ्लैजिलेटेड, इनकी बॉडी पे फ्लैजिला होता है। फ्लैजिलेटेड, इनकी बॉडी पे फ्लैजिला पाया जाता है, जैसे ट्रिप्नोसोमा जो सिकल सॉरी स्लीपिंग सिकनेस नाम की एक बीमारी उत्पन्न करता है, कॉज करता है। The disease which is फ्लैजिलेटेड। फ्लैजिलेटेड में आ, इस ग्रुप के ऑर्गेनिज्म में फ्लैजिला पाया जाता है and they living free either as a parasite. Parasite form में ये एक डिजीज प्रोड्यूस करते हैं। That disease is called sleeping sickness. Example है ट्रिप्नोसोमा। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ का एग्जाम्पल है ट्रिप्नोसोमा, जो स्लीपिंग सिकनेस नाम की बीमारी कॉज करता है। ओके, थर्ड है सीलिएटेड। नाम से ही पता चल रहा है सीलिया प्रेजेंट होता है। इसका एग्जाम्पल सीलिएटेड सीलिया पैरामीशियम है। पैरामीशियम की बॉडी आपको पता ही होगा, आपने पहले पढ़ रखा है टेंथ में। चप्पल शेप की होती है इस तरीके की। इसकी बॉडी के बाहर की स्ट्रक्चर पैलिकल पाई जाती है और इसकी बॉडी पे thousands of small structure, hair like structure is present, that is known as cilia, which is helpful in giving locomotion as usual for capturing food. It help food को कैप्चर करने में और चलने में इनकी हेल्प करते हैं। That is the cilia. Flagella बड़े होते हैं और संख्या में कम होते हैं। इस तरीके से आ, ये फ्लैजिला, फ्लैजिला बड़े होते हैं, संख्या में एक या दो होते हैं, कम होते हैं। ओके, तो cilia and flagella, ciliated and flagellated. इनके अंदर एक गट पाया जाता है, this one, ये कैविटी जिसको गट कहते हैं, ये ओपन होता है आउटसाइड बॉडी के। अगर इनको प्रे अपना कैच करना होगा, अपना शिकार लेना होगा, फूड लेना होगा, इनगल्फ करना होगा, तो यहीं से करेंगे और थ्रू आउट भी यहीं से करेंगे। ओके, एग्जाम्पल पैरामीशियम जो स्लीपर शेप का होता है। फोर्थ है स्पोरोजोअन। स्पोरोजोअन स्पोर तरीके के होते हैं। आ, ये ऐसे पैरासाइट हैं जिनका इन्फेक्टिव स्टेज स्पोर के फेज में होता है। तो एग्जाम्पल है इसके मलेरिया प्रोड्यूस कर, मलेरिया जो हमारे ह्यूमन में मलेरिया उत्पन्न करते हैं Plasmodium, they are coming in this category. They infect, इनका इन्फेक्टिव जो स्टेज होता है वो स्पोर्स होता है। ओके, तो स्पोर्स इनकी लाइफ साइकिल का इन्फेक्टिव जो स्टेज होता है स्पोर होता है। और इसके बारे में मोर डिस्कस करेंगे हम एलेवेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में जब हम चैप्टर पढ़ेंगे कि इनकी लाइफ साइकिल स्पोर्स के रूप में आ, आ, दो हॉस्टेज के अंदर कंप्लीट होता है, एक मॉस्किटो और दूसरा ह्यूमन बीइंग। एक में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, एक में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और इन्फेक्टिव स्टेज इसका स्पोर होता है ह्यूमन बीइंग के अंदर। ओके, तो ये है प्रोटोजोअन फिफ्थ ग्रुप जिसको हमने पढ़ा प्रोटिस्टा का। अब हमारे पास विटिकर के फाइव किंगडम का फ़र्स्ट और सेकंड किंगडम हमने पढ़ लिया। थर्ड किंगडम है and that is known as fungi. Okay, flagellated. Flagellated में आ, इस ग्रुप के ऑर्गेनिज्म में फ्लैजिला पाया जाता है and they living free either as a parasite. Parasite form में ये एक डिजीज प्रोड्यूस करते हैं। That disease is called sleeping sickness. Example है ट्रिप्नोसोमा। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ का एग्जाम्पल है ट्रिप्नोसोमा, जो स्लीपिंग सिकनेस नाम की बीमारी कॉज करता है। ओके, थर्ड है सीलिएटेड। नाम से ही पता चल रहा है सीलिया प्रेजेंट होता है। इसका एग्जाम्पल सीलिएटेड सीलिया पैरामीशियम है। पैरामीशियम की बॉडी आपको पता ही होगा, आपने पहले पढ़ रखा है टेंथ में। चप्पल शेप की होती है इस तरीके की। इसकी बॉडी के बाहर की स्ट्रक्चर पैलिकल पाई जाती है और इसकी बॉडी पे thousands of small structure, hair like structure is present, that is known as cilia, which is helpful in giving locomotion as usual for capturing food. It help food को कैप्चर करने में और चलने में इनकी हेल्प करते हैं। That is the cilia. Flagella बड़े होते हैं और संख्या में कम होते हैं। इस तरीके से आ, ये फ्लैजिला, फ्लैजिला बड़े होते हैं, संख्या में एक या दो होते हैं, कम होते हैं। ओके, तो cilia and flagella, ciliated and flagellated. इनके अंदर एक गट पाया जाता है, this one, ये कैविटी जिसको गट कहते हैं, ये ओपन होता है आउटसाइड बॉडी के। अगर इनको प्रे अपना कैच करना होगा, अपना शिकार लेना होगा, फूड लेना होगा, इनगल्फ करना होगा, तो यहीं से करेंगे और थ्रू आउट भी यहीं से करेंगे। ओके, एग्जाम्पल पैरामीशियम जो स्लीपर शेप का होता है। फोर्थ है स्पोरोजोअन। स्पोरोजोअन स्पोर तरीके के होते हैं। आ, ये ऐसे पैरासाइट हैं जिनका इन्फेक्टिव स्टेज स्पोर के फेज में होता है। तो एग्जाम्पल है इसके मलेरिया प्रोड्यूस कर, मलेरिया जो हमारे ह्यूमन में मलेरिया उत्पन्न करते हैं Plasmodium, they are coming in this category. They infect, इनका इन्फेक्टिव जो स्टेज होता है वो स्पोर्स होता है। ओके, तो स्पोर्स इनकी लाइफ साइकिल का इन्फेक्टिव जो स्टेज होता है स्पोर होता है। और इसके बारे में मोर डिस्कस करेंगे हम एलेवेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में जब हम चैप्टर पढ़ेंगे कि इनकी लाइफ साइकिल स्पोर्स के रूप में आ, आ, दो हॉस्टेज के अंदर कंप्लीट होता है, एक मॉस्किटो और दूसरा ह्यूमन बीइंग। एक में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, एक में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और इन्फेक्टिव स्टेज इसका स्पोर होता है ह्यूमन बीइंग के अंदर। ओके, तो ये है प्रोटोजोअन फिफ्थ ग्रुप जिसको हमने पढ़ा प्रोटिस्टा का। अब हमारे पास विटिकर के फाइव किंगडम का फर्स्ट और सेकंड किंगडम हमने पढ़ लिया, थर्ड किंगडम है and that is known as fungi. Okay, according to it Whittaker, R H Whittaker, the third kingdom is called fungi. Fungi kingdom third kingdom है। फंगाई किंगडम के अंदर मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म हेटेरोट्रॉपिक आते हैं, eukaryotic, eukaryotic heterotrophic multicellular organism fungi में आते हैं। देखिए एक्चुअली मोनेरा, प्रोटिस्टा, प्लांटिया, एनिमेला ये फोर किंगडम सिस्टम पहले थे और, अ, फंगाई को पहले प्लांटिया में रखा जाता था, बट प्लांट के सेल वॉल होती है और फंगस के भी सेल वॉल होती है, बट फंगस का सेल वॉल सेलुलोज का बना नहीं होता है, इसीलिए इसको प्लांट से हटाकर एक अलग कैटेगरी में रखा गया और उसका नाम दिया गया फंगस। और चूँकि प्लांट अपना खाना खुद बना सकता है, अ, they are, uh, autotrophs, but fungi अपना खाना खुद नहीं बनाता है, they do not make their own food, so they are heterotrophous, they depend on other for their food, they depend on dead and, uh, uh, dead and decay organic material, uh, या dead and decay plant and animal for their nutrition. Okay, they are saprophyte because they depend on the, on dead material, dead and decay material for their nutrition, so they are, uh, saprophyte and they are parasite also. Okay, they found everywhere in nature, they also found in water, they found in water, land, even in, uh, atmosphere. ये हर जगह पे पाए जाते हैं। uh, हर जगह जहाँ पे, uh, कोई भी चीज़ डिके हो रही होगी वहाँ पर फंगस पाए जाएँगे, और किसी भी चीज़ के डिके होने का मेन कैरेक्टर फंगस के कारण, फंगस, अ, प्रेजेंट होना ही है। एग्जाम्पल, आपके पास, अ, सड़ा हुआ पेड़ ज-, जब एक, अ, सूखा, अ, तना जो होता है वो जब सड़ने लगता है तो उसके ऊपर मशरूम उग जाता है, मशरूम एगारिकस। ओके, और वैसे ही आपने देखा होगा मस्टर्ड के ऊपर white, uh, patches, and white patches भी due to the presence of fungus होता है। देखिए फंगस मैंने अभी जस्ट आपको बताया मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोटिक, बट एक फंगस है जो सिंगल सेल भी है। तो मल्टी सेल्यूलर यूकैरियोटिक फंगस है और ये इसकी जो स्ट्रक्चर होगी वो स्ट्रक्चर फिलामेंटियस होगी, बहुत, अ, लंबे फिलामेंट तरीके के बॉडी होगी इनकी, long cylindrical thread like structure, और बहुत सारे थ्रेड जो होंगे, अ, वो मल्टी, अ, मल्टी न्यूक्लिएटेड होंगे, साइटोप्लाज्म, अ, कंटेंट होंगे, और इनकी जो सेल वॉल होगी वो काइटिन एंड पॉलीसेकेराइड्स शुगर से बनी होगी, और ये आपस में मिलके एक बहुत बड़ा नेटवर्क, ओके, ये एक नेटवर्क बनाते हैं।
of hypha. Hypha जो होती है इनकी लॉन्ग सिलेंड्रिकल बॉडी है, that is called long cylindrical filamentous जो बॉडी है उन thread like, that is called hypha. और हाइफा, खूब सारे हाइफा जो मिल्क के एक जाल की स्ट्रक्चर बनाते हैं, uh, तो the network of hypha is called mycelium. Okay, मैं डायग्राम से आपको शो करती हूँ। तो फंगस मल्टी सेलुलर होते हैं बट सिंगल सेल फंगस भी है, that is known as yeast. Okay, yeast का यूज़ भी है। देखिए इनका, इन फंगस सिर्फ हार्मफुल ही नहीं है, हमारे लिए यूज़फुल भी है। Fungus is used in bake, in bakery product. Okay, fungus is used in bakery product to, to make bread and beer. And fungus is also use, many fungus like Penicillium notatum, Penicillia, Penicillium नाम का एंटीबायोटिक बनाने के काम आया था। तो फर्स्ट एंटीबायोटिक आपको याद ही होगा पेनिसिलिन, तो वो पेनिसिलियम नोटेटम नाम की फंगस से बना था। तो इससे हम ब्रेड बना सकते हैं, बियर बना सकते हैं, एंटीबायोटिक बना सकते हैं, but it is also some fungus are harmful, जो, अम, जो कि प्लांट्स एंड एनिमल में it they are responsible to causing disease. Okay, wheat के अंदर रस्ट डिजीज पक्सीनिया, अ, नाम के, अ, फंगस के वजह से होता है। ओके, आपने सड़े हुए ब्रेड को देखा होगा, फ्रिज के अंदर काला काला देखा होगा, फंगस खूब सारे जगह उग जाते हैं जनरली। तो, अ, fungus are saprophyte, parasite, they are also symbionट। Symbionट का एक एग्जाम्पल बनाती हूँ, आपको पता ही होगा, लाइकेन, जो कि एल्गी और फंगस के कॉम्बिनेशन से बना है लाइकन। एल्गी अपना फूड खुद बना सकता है। Algae are autotrophs, it make their own food with the help of sunlight. तो, uh, लेकिन fungus do not make their own food, they are heterotrophs but they are good in absorb of what, absorption of water. Fungus पानी एब्जॉर्ब कर सकता है, एल्गी खाना बना सकता है, लेकिन एल्गी पानी एब्जॉर्ब नहीं कर सकता। तो फंगस पानी एब्जॉर्ब करके एल्गी को देता है और एल्गी फिर खाना बनाता है, and mutually both exchange their food. Okay, और इस तरीके की जो भी स्ट्रक्चर होती है दोनों के कॉम्बिनेशन से बनी हो उसको कहते हैं लाइकन। तो ये इस तरीके के लिए, अ, अ, इस तरीके का स्ट्रक्चर जो एसोसिएशन से बना होता है, अ, उसको कहते हैं सिम्बायोनेंट। इसी का एक और एग्जाम्पल है माइकोराइजा।
ये, अ, ये बड़े प्लांट के रूट और उसके ऊपर लग जाता है फंगस, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बनता है जड़, जो फंगस को रहने के लिए, अ, जगह देते हैं और फंगस रूट जो एक्टिव नहीं होते वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, फंगस मॉइस्चर से एब्जॉर्ब करके वाटर इन रूट को देते हैं। ओके, तो they are sap, fungus are saprophyte भी होते हैं, they are parasite भी होते हैं और ये सिम्बायोनेट तरीके का भी स्ट्रक्चर बनाते हैं, इस तरीके से भी लीव करते हैं। ओके, नाउ इनके स्ट्रक्चर हमने पढ़ लिया, ये किस तरीके से, आ, रहते हैं, इनका, अम, ये बीमारियाँ प्लस, आ, हमारे लिए यूज़फुल भी हैं एंड कॉज डिजीज़ भी कॉज करते हैं, हार्मफुल भी हैं। अब लेते हैं ये रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं। तो रिप्रोडक्शन फंगस में वेजिटेटिव तरीके से होता है। वेजिटेटिव में फर्मेंटेशन से भी हो सकता है, फीजन से भी हो सकता है, बडिंग से भी हो सकता है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी इनमें होता है स्पोर्स से। स्पोर्स जो होते हैं वो छोटे-छोटे स्ट्रक्चर में बनते हैं, इस तरीके का छोटा सा स्ट्रक्चर, ये हाइफा है, पतली पतली पिंक कलर, अ, ट्रांसपेरेंट, अ, होती है, और ये है स्पोरोगोनिया, स्पोर को रखने वाली। और कॉनिडिया स्ट्रक्चर भी है, अ, अ, कॉनिडिया के फॉर्म में भी हो सकता है, स्पोरोगोनिया भी हो सकता है, जूस्पोर भी होता है। कॉनिडिया, अ, बनता है एक्चुअली, अ, पेनिसिलिन में, इस तरीके का कुछ स्ट्रक्चर होता है, इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है कॉनिडिया। तो conidia, sporo, अ, स्पोरेंजियस, अ, सॉरी, अ, स्पोरेंजियोस्पोर, जूस्पोर तरीके के, अ, स्ट्रक्चर हो सकते हैं, ये बनाते हैं और उनके अंदर खूब सारे स्पोर्स होते हैं और, अ, सही कंडीशन आने पे वो स्पोर्स फट जाते हैं और बिखर जाते हैं। तो ये asexual reproduction. We are talking about the asexual reproduction. तो यस, इसमें असेक्सुअल के अलावा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी हो सकता है। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन कॉनिडिया, एस्पोरेंजियोस्पोर, जियोस्पोर से होता है, जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन oospore, एस्को, स्पोर, बेसिडोस्पोर द्वारा होता है। ओके, बहुत सारी various spores are produce distinct structure called fruiting body. इनकी, अ, जो स्ट्रक्चर होती है जिसके अंदर खूब सारे स्पोर्स होते हैं उसको फ्रूटिंग बॉडी कहती है, कहते हैं। जैसे लाइक this, this one, ये गोल गोल दिख रहे हैं, ये नेटवर्क है, इनके फिलामेंटियस नेटवर्क है, हाइफा जिसे कहते हैं, और ये एक नेटवर्क बना रखा है हाइफा का। Okay, now, uh, we are going to, uh, um, read about, uh, या know about the sexual cycle जो इनके इन्वॉल्व है। देखिए इनमें सेक्सुअल साइकिल, uh, अगर किसी भी दो मोटाइल या नॉन मोटाइल गैमेट, मोटाइल या नॉन मोटाइल गैमेट के प्रोटोप्लाज्म फ्यूज होते हैं तो उसे प्लाज्मोगैमी कहते हैं, और यदि उनके न्यूक्लियस फ्यूज होते हैं तो कैरियोगैमी कहते हैं। याद रखिएगा, मोटाइल या नॉन मोटाइल गैमेट के यदि प्रोटोप्लाज्म फ्यूज होते हैं, जुड़ते हैं, तो उसे कहते हैं प्लाज्मोगैमी और नया स्पोर बनता है, और यदि उनका न्यूक्लियस फ्यूज होता है तो उसे कैरियोगैमी कहते हैं। ओके, एक और चीज़ है डाइकैरियोफेज। डाई देखिए, जनरली आपको पता ही है कि जो गैमेट बनते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, हैप्लॉइड हाइफा से बनते हैं, दो हैप्लॉइड सेल से बनते हैं और उनमें मियोसिस डिवीजन होता है। लेकिन कुछ फंगस में the fusion of two haploid cell, दो हैप्लॉइड सेल, दो हैप्लॉइड सेल के रिजल्ट से डेप्लॉइड सेल बनता है, हैप्लॉइड सेल से डेप्लॉइड सेल बनता है, लेकिन यानी कि एक जो दो एन एन नंबर वाले सेल्स हैं उनके, उन दोनों के जुड़ने से एक सेल बन रहा है, वो भी टू एन। लेकिन एक सेल के अंदर अगर दो न्यूक्लियस बनता है उसको कहते हैं डाइकैरियन और उस फेज को कहते हैं डाइकैरियोफेज। मैंने क्या कहा, दो सेल के जुड़ने से एक सेल बनता है और एक सेल के अंदर ही अगर दो न्यूक्लियस बनते हैं, दो न्यूक्लियस बनते हैं यदि एक ही सेल में, टू न्यूक्लियस पर सेल, तो उसको कहते हैं टाई डाइकैरियन और उस फेज को कहते हैं डाइकैरियोफेज। तो दो स्थिति इसमें बता दी, इसमें बताया कि दो सेल से एक सेल बन रहा है, दो हैप्लॉइड सेल से एक डेप्लॉइड सेल बन रहा है, और दूसरे तरफ एस्कोमाइसिटीज और बेसिडोमाइसिटीज के अंदर हम पढ़ेंगे dikaryogamy stage occurs, such condition is known as dikaryon, दो न्यूक्लियस एक सेल में मिलते हैं। ओके, तो बाद में आपको पता ही है न्यूक्लियस फ्यूज होते हैं और सेल बनता है किससे, डेप्लॉइड। एक सेल के अंदर दो न्यूक्लियस एन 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 दोनों फ्यूज होकर के टू एन बनाते हैं, जबकि यहाँ दो एन और एन सेल जुड़ करके एक डेप्लॉइड सेल बना रहे हैं। ओके, तो ये याद रखिएगा। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम फंगस के डिफरेंट जो ग्रुप्स दिए हुए हैं, अलग अलग वेरियस क्लासेस दे रखी हैं, चार क्लासेस हैं, उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। The four classes of fungus is Phycomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes, Deuteromycetes. इन चारों के बारे में हम अपने नेक्स्ट वीडियो में इनके कैरेक्टर्स, इनके uh, किस तरीके का इनमें रिप्रोडक्शन होता है, ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगली वीडियो में मिलते हैं। Thank you.